वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
MPPSC prelims के लिए final crash course study for civil services का ये शुरू हुआ है। 17 दिसंबर 2023 को ही परीक्षा है, कोई भी एग्जाम पोस्टपोन होने की डेट नहीं आई है। 17 दिसंबर 2023 को ही MPPSC prelims की यानी राज्य सेवा परीक्षा 2023 कंडक्ट होगी। तो डेली अगर आप छः सात घंटे दे सकते हैं तो अभी भी हमारे इस पेड क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। जो दस बिंदु का सिलेबस है उसके सारे नोट्स एक साथ आपको मिल जाएँगे। अभी चार सब्जेक्ट के नोट्स हमने यहाँ पे दे दिए हैं, चार बिंदुओं के, और बाकी छः बिंदुओं के नोट्स भी आपको एक एक करके हर दिन अपलोड कर दिए जाएँगे। बारह तारीख तक आपका पूरा सिलेबस जो है कंप्लीट करा दी जाएगा इस ग्रुप में। जीएस पेपर वन के दस टॉपिक्स हैं, उसमें कुछ सब टॉपिक्स हैं, तो दस टॉपिक्स में से चार के नोट्स हम दे चुके हैं ग्रुप में, आपको मिल भी चुके होंगे। बाकी बचे हुए टॉपिक्स के नोट्स आपको एक एक करके मिलते रहेंगे। और इसमें बारह दिसंबर लास्ट मानिए, बारह दिसंबर तक आपको सारे नोट्स यहाँ पर ग्रुप में मिल जाएंगे, एमपी ज्योग्राफी, एमपी हिस्ट्री वगैरह। तो कुल मिलाकर बहुत सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड स्ट्रेटजी रहेगी लास्ट पेड कोर्स के लिए। जो आपको टॉपिक वाइज नोट्स दिए जा रहे हैं उसी को आपको स्टडी करना है। हिंदी इंग्लिश में अलग अलग गिवन है। प्रैक्टिस के लिए पेड ग्रुप में क्विज कराई जा रही है, उसको आप अटेम्प्ट करते रहिए। दस फुल लेंथ टेस्ट यहाँ पे होंगे, जैसा कि ऑफिशियल पेपर आता है। टेस्ट सीरीज का शेड्यूल लास्ट में दिया हुआ है। टेस्ट सीरीज उन्हीं को मिलेगी, हालांकि जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज का पेमेंट किया होगा, टेस्ट सीरीज का ग्रुप ज्वाइन किया होगा। टेस्ट टाइम प्लान बहुत सिंपल है, एक से दस नंबर के टेस्ट हम आपके कराएंगे। दस दिसंबर को आखिरी टेस्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा। सत्रह सत्रह का पेपर है, सात दिन आप रिवाइज कर सकते हैं। टॉपिक वाइज अगर हम इसमें देखें तो मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति, साहित्य से 2020 वाले पेपर में सात प्रश्न आए थे, 2021 वाले में ग्यारह, 2022 वाले में दस प्रश्न इसमें आए थे। इसके बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक है भारत का इतिहास, नौ प्रश्न, दस प्रश्न, दस प्रश्न इसमें आए थे। और मध्य प्रदेश का भूगोल, इससे काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं हर बार। 2022 में 14 आए थे, 2020 में 17 सवाल इसमें आए थे और 2021 में 18 प्रश्न मध्य प्रदेश के भूगोल से आए थे। भारत और विश्व के भूगोल से 10 प्रश्न आते हैं, कभी 8 आते हैं, 11 तक यहाँ पर आए हैं, तो दस दस परसेंट का वेटेज आप हिस्ट्री और ज्योग्राफी का मान सकते हैं। मध्य प्रदेश का भूगोल है, इसका 15 परसेंट वेटेज आप मान सकते हैं। मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था से ये करीब पाँच क्वेश्चन इसमें आए थे 2022 में, छः इसमें आए थे और करीब आठ क्वेश्चन इसमें आए थे। इसके बाद आपका भारत का संविधान, शासन प्रणाली, अर्थव्यवस्था से भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। सत्रह प्रश्न इसमें आए थे 2020 में, बारह प्रश्न आए थे 2022 में और 2021 में दस प्रश्न आए थे। विज्ञान पर्यावरण से बारह प्रश्न इसमें आए थे, पाँच प्रश्न 2021 वाली परीक्षा में और दस प्रश्न 2022 वाली परीक्षा में आए थे। अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय समसामयिक घटनाक्रम से आठ नौ प्रश्न इसमें आए थे, इसमें आठ आए थे और इसमें पाँच ही आए थे, तो दस परसेंट करीब सात आठ दस परसेंट का वेटेज रहता है करंट अफेयर का। एमपी करंट अफेयर भी इसी में शामिल हो जाता है, ठीक है। और सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के बारे में अगर हम देखें तो नौ प्रश्न इसमें आए थे, ग्यारह प्रश्न इधर और दस दस प्रश्न इधर, तो दस परसेंट वेटेज आपका इसका रहता है सूचना संचार प्रौद्योगिकी का। सूचना संचार प्रौद्योगिकी आप जनरली कहीं नहीं देखते हैं, किसी भी स्टेट पीसीएस के prelims में एटलीस्ट नहीं आती है, मेंस में आया करती है, लेकिन एमपी पीसीएस इसको prelims में भी पूछता है।
राष्ट्रीय और प्रादेशिक संवैधानिक सांविधिक संस्थाएँ, इससे आठ प्रश्न, दस प्रश्न दस प्रश्न इस तरीके से आए थे। आठ दो हज़ार बीस में, दो हज़ार इक्कीस में दस और दो हज़ार बाईस में दस प्रश्न इसमें आए थे। CUT OFF अगर हम देखें तो CUT OFF टारगेट कितना करना है? 2022 का ही जो CUT OFF आया था 2022 का CUT OFF अगर हम देखें तो 160 नंबर का ये गया था जनरल के लिए, ओपन कैटेगरी के लिए जिसको बोलते हैं, अलग अलग कैटेगरीज के लिए कम कम गया था उस हिसाब से। तो इसमें आपको हर दस में से आठ सवाल इसमें सही करना ही करना था, हर दस में से आठ सवाल, यानी 160 यहाँ पे CUT OFF गया था। हर प्रश्न दो मार्क्स का होता है, एम पी में सौ क्वेश्चन आते हैं आपका जी एस वन में, जिससे CUT OFF बनता है। G S two qualifying nature का होता है, आपको पता है। तो paper थोड़ा सा ईजी मॉडरेट लेवल का आया था। यही ट्रेंड हमेशा देखने को मिलता है, जब paper जो है थोड़ा ईजी मॉडरेट टाइप आता है एम पी पी सी एस में, तो आपको 80 परसेंट CUT OFF दिख जाता है अनरिजर्व्ड ओपन कैटेगरी के लिए। वहीं पर 2021 में आप देखें तो एक सौ चौवन गया था, ये भी थोड़ा सा मॉडरेट टाइप ही paper आया था। और 2020 वाला paper अगर हम देखें तो 140 CUT OFF गया था, यानी कि 70 परसेंट गया था, क्योंकि paper थोड़ा सा टफ साइड था, डिफिकल्ट मॉडरेट लेवल का, मॉडरेट डिफिकल्ट लेवल का paper हम लोग कह सकते हैं। सो तो सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट से ऊपर ही आपको टारगेट करना पड़ेगा, मतलब सत्तर परसेंट से नीचे आप नहीं टारगेट कर सकते हैं किसी भी कैटेगरी के अगर स्टूडेंट है। अनरिजर्व्ड को तो सत्तर लाना ही लाना है हर हाल में, सत्तर से ऊपर टारगेट करना है। अगर paper ईजी आता है तो अस्सी करीब आपको पहुंचना है, मतलब अस्सी सवाल सही करने हैं आपको सौ क्वेश्चन के paper में। क्योंकि मेंस के लिए आपको पता है ये स्क्रीनिंग नेचर का paper होता है prelims. मेंस जो है इसमें बीस गुना लोग जो है सिलेक्ट होंगे वैकेंसी के, और फिर जो है मुख्य परीक्षा के आधार पर ही फाइनल मेरिट बननी है। तो स्क्रीनिंग परीक्षा है, इसमें आपको अधिकतम अंक लाने की कोशिश करने हैं, आ, मतलब CUT OFF जिससे आपका निकल सके, क्योंकि CUT OFF जनरली काफ़ी हायर साइड रहता है एम पी पी सी एस में। आ, तो सत्तर से अस्सी क्वेश्चन आपको हर सौ में सही करने का टारगेट करना ही करना है। इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए कम समय में आप कम चीज़ों पर ही फोकस करें, लेकिन एकदम अच्छे से फोकस करें, वो यहाँ पे मायने रखता है। हम थोड़ा सा अगर paper देख लें, 2022 का ये paper है, paper में क्वेश्चंस कैसे देखने को मिलते हैं। कुछ क्वेश्चंस तो simpler simply simply written questions होते हैं, यानी कि तो सरलतम स्वरूप होता है किसी भी स्टेट पीसीएस के prelims में क्वेश्चन का, ठीक है। कुछ उस तरीके के क्वेश्चन होते हैं जिसको हम लोग वन लाइनर क्वेश्चंस बोलते हैं, सरल वाले क्वेश्चन सी वाले होते हैं, जिसमें एक क्वेश्चन में एक ही तथ्य पूछा गया है। वह क्षेत्र जो दो पारिस्थितिकी तंत्रों के बीच मध्य सीमा का कार्य या फिर संक्रमण क्षेत्र के रूप में काम करता है, तो उसको वैसे तो संक्रमण क्षेत्र कह देते हैं, इसका मतलब आपको इंग्लिश में पता होना चाहिए क्या मतलब होता है, इकोटोन होता है, ठीक है। तो ये हो गया आंसर। तो एक क्वेश्चन में एक ही फैक्ट यहाँ पे पूछा गया, कौन सा क्षेत्र जैव विविधता का तप्त स्थल कहलाता है। अब तप्त स्थल का मतलब जो है आपको पता होना चाहिए कि इसमें बात हो रही है हॉटस्पॉट की, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट इनमें से कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स है, बी यहाँ पे सही हो जाएगा। बाकी कुछ क्वेश्चंस होते हैं थोड़ा सा आ, मतलब कह सकते हैं लेंदी क्वेश्चंस इसमें पूछता है यूपीपी, क्या कह सकते हैं एमपीपीसीएस।
यूपीपीसीएस की तरह कई बार मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन एमपीपीसीएस बनाने की कोशिश करते हैं। जैसे मध्य प्रदेश की जलवायु के संबंध में इसमें चार कथन पूछे हैं तो चार अलग अलग तथ्य हैं, इनमें आपको पता करना है कि कौन सा यहाँ पे सही होगा। तो इसमें आपको सभी ये चार तथ्य पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कौन सही है कौन सा गलत है, तभी आप इसमें बता पाएंगे कि कौन सा सही नहीं है। ठीक है, ये कई बार थोड़ा सा मैचिंग वाले क्वेश्चंस बनते हैं, ये बहुत ही फेवरेट क्वेश्चंस सभी स्टेट पीसीएस इवन यूपीएससी में भी आते हैं। मैचिंग वाला क्वेश्चन होता है, इसमें आपको बताना पड़ता है कौन सी किसकी ट्रिब्यूटरी है, यानी कि सहायक नदी है। इसमें आपको एमपी का रिवर सिस्टम अच्छे से पता होना चाहिए, जो हमने नोट्स दिए हैं उसमें सब आपको जिस नदी की जो जो ट्रिब्यूटरी है वो अच्छे से लिख करके दे दिया है, अब इसमें आपको मैच करना है। ठीक है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ जैसे आप कनेक्ट करना सीखें कि लास्ट के डेज में कैसे मटेरियल का ऑप्टिमम यूज़, बेस्ट यूज़ आपको करना है। कई बार क्या होता है कि ऑप्शन एलिमिनेट भी हो जाते हैं, आपको सारी चीज़ें नहीं पता होने की ज़रूरत होती है। अगर आपको पता है कि गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है वैन गंगा, तो ये यहाँ पे सही मैच हो जाएगा। सी का फोर यहाँ पर है और सी का फोर सिर्फ सेकंड वाले ऑप्शन में है, सी का फोर यहाँ नहीं है, सी का फोर यहाँ नहीं, सी का फोर यहाँ नहीं, तो ये ऑप्शन जो है एलिमिनेट कर जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें, कुछ चीज़ें आप क्विज प्रैक्टिस करके भी सीखेंगे, टेस्ट सीरीज लगाकर सीखेंगे किस तरीके से ऑप्शन एलिमिनेट हम लोग कर सकते हैं। इनमें से किस रॉक में कोल और पेट्रोलियम आपको देखने को मिलता है, तो ये आपका भारत के भूगोल संबंधित है। कई बार इसमें अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस बनते रहे हैं, जैसे कोल किसमें, किस संस्तर में पाया जाता है, तो वो होता है गोंडवाना संस्तर में पाया जाता है, ये भी क्वेश्चन आ चुका है। लेकिन इसमें पूछा है किस तरीके के आपको रॉक्स में आपके कोल पेट्रोलियम देखने को मिलेंगे, तो अवसादी चट्टान में देखने को मिलते हैं, यानी कि सेडिमेंट्री टाइप के रॉक्स में। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है नोट्स में गिवन है आपको ऑलरेडी, जो जो जहाँ जहाँ पर जरूरी इन्फॉर्मेशन है उसको वहाँ पे शामिल किया गया है। यहाँ आपके क्वेश्चन इस तरीके से बनते हैं। तो मैंने बताया इजी क्वेश्चन आपके कुछ लेंदी क्वेश्चन इस तरीके से भी बनते हैं, जैसे कौन सा उत्पाद आपको कहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है, इससे मिलाना है। और कुछ क्वेश्चन यहाँ पर लेंदी होते हैं, जैसे नीचे कुछ क्वेश्चन जो है पॉलिटी के लेंदी क्वेश्चन भी हैं, सारे इजी नहीं है। कुछ क्वेश्चन लेंदी भी आते हैं, कुछ क्वेश्चन बहुत टफ भी आते हैं इसमें। वो क्वेश्चन चार पांच होते हैं, आप उन्हें छोड़ भी सकते हैं, लेकिन वही बात है कि आपको एट्टी अपना इंटैक्ट रखना है। जैसे तीन स्टेटमेंट वाले कई बार क्वेश्चन आते हैं, इसमें भारत के निर्वाचन आयोग के संबंध में यहाँ पर तीन स्टेटमेंट पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस हो गए। और कौन सा सही सुमेलित नहीं है, इससे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे मध्य प्रदेश के साहित्य से एसोसिएटेड सवाल है, आ, कौन सी किसकी रचना नहीं हो सकती, इससे इसको मिलाना है। अच्छा, एक और चीज़ है कि इसमें एक ही रचना नहीं, दो दो रचनाएं हैं। आप देख पा रहे हो किसी में दो दो हैं, किसी में इवन तीन तीन रचनाएं भी दी हुई हैं। तो इस तरीके से आपको कई बार जो तथ्यात्मक क्वेश्चंस हैं उसमें एक एक ही क्वेश्चंस में कई तथ्य भी पूछे जा सकते हैं, लेकिन मोस्टली क्वेश्चंस इसमें वन लाइनर होते हैं, तो इसी वजह से CUT OFF यहाँ पर ज़्यादा जाता है।
जैसे इसमें पूछ लिया कौन सा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नहीं है, तो कितने हवाई अड्डे हैं, कौन सा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, कौन सा डोमेस्टिक एयरपोर्ट है, ये सब का क्लासिफिकेशन आपको पता होना चाहिए। सब नोट्स में जानकारी वैसे दी हुई है। तो उद्देश्य क्या है कि आपको नोट्स से पढ़ना है और हमारे जो प्रैक्टिस रिसोर्सेस हैं उससे प्रैक्टिस करनी है, और फिर आप जो है अपने CUT OFF तक पहुंचने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट के डेज में ही की जा सकता है। आप कई सारी चीज़ें नहीं पढ़ सकते हैं, ऐसा फिजिबल नहीं है। तो आप क्या करिए, नोट्स को पढ़िए, जो भी नोट्स आपको दिए गए हैं, चाहे इंडियन हिस्ट्री के हों, ज्योग्राफी के हों, फूड प्रोसेसिंग के हों, और आपका इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हों, एमपी की ज्योग्राफी के हों, एमपी के हिस्ट्री के हों, उनको अच्छे से पढ़िए और लगातार प्रैक्टिस करिए और paid quiz लगाइए, टेस्ट सीरीज लगाइए। एमपी के जितने पीवाईक्यू हमने दे दिए उनको एक बार देख सकते हैं। सारे क्वेश्चन जो है याद करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि M P P C S generally question अपने रिपीट नहीं करता है। एक दो क्वेश्चन रिपीट होते हैं हमेशा ही, सभी एग्जाम में होते हैं, तो बस उतने ही रिपीट होते हैं, सारे क्वेश्चन रिपीट नहीं होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा क्वेश्चन का रिपीटिशन देखने को मिलता नहीं है इसमें। एमपी स्पेशल के संबंध में एमपी पीसीएस का जो PATTERN और TREND रहता है उसके संबंध में एक चीज़ देखने को मिली है, आपने भी ऑब्जर्व किया होगा कि इसमें एक चीज़ होती है कि जैसे जो पॉइंट लिख के आए हैं syllabus के, जैसे मध्य प्रदेश का भूगोल है, ठीक है, एमपी ज्योग्राफी, और उसमें सात या आठ जितने बिंदु हैं सबसे एक एक दो दो क्वेश्चंस बनते हैं। या फिर एमपी का अगर हिस्ट्री लिखा हुआ है तो सात या आठ या नौ जो भी पॉइंट है सबसे एक एक दो दो क्वेश्चंस पूछने की कोशिश की जाती है। तो आ, कोई ऐसा स्पेसिफिक टारगेट नहीं आप कर सकते हैं कि एमपी ज्योग्राफी में सिर्फ हम जो है सॉइल पढ़ लें, सिर्फ माउंटेन के बारे में पढ़ लें, सिर्फ रिवर के बारे में पढ़ लें, ऐसे नहीं चीज़ें काम करती हैं। आपको सारे ही जो टॉपिक्स उन्होंने दिए हैं, थर्मल पावर स्टेशन जो है, सॉइल है, माउंटेन है, क्लाइमेट है, फॉरेस्ट है, सबसे पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ये थोड़ा सा कठिनाई कह सकते हैं या फिर थोड़ा सा सहूलियत भी कह सकते हैं कि आप ओवरऑल जितना भी इसमें कवरेज देंगे उतना ही आपको लाभ मिलेगा। कोई भी चीज़ आप छोड़ते जाएंगे वहीं पर आपके नंबर कम होते जाएंगे। मान लीजिए आपने फॉरेस्ट वाला चैप्टर अच्छे से नहीं पढ़ा, इससे एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, सॉइल नहीं पढ़ा उससे एक आएगा, माउंटेन से आएगा, रिवर से आएगा, प्लेट्यू से आएगा, क्लाइमेट से आएगा। राज्य सेवा का परीक्षा का ये जो syllabus है, राज्य सेवा परीक्षा का, prelims एग्जाम का, काफ़ी वास्ट syllabus है। इसमें जो जो बिंदु लिखे हुए हैं सबसे कुछ ना कुछ क्वेश्चन आते हैं। अगर हम इसमें देखें, इसमें अगर हम सारे पॉइंट्स को अगर देखें, दस पॉइंट है, इनके सब पॉइंट्स को अगर हम काउंट करें तो ये लगभग जो है आपके आ रहे हैं, तो आठ इधर बिंदु हो गए आपके मध्य प्रदेश के इतिहास, संस्कृति के, साहित्य के, छः यहाँ पे हो गए भारत के इतिहास के, मध्य प्रदेश के भूगोल से छः बिंदु हो गए, इधर से सात पॉइंट्स हो गए भारत के भूगोल से, और राज्य की संवैधानिक व्यवस्था से दो पॉइंट हो गए, अर्थव्यवस्था से चार पॉइंट हो गए, और आपका भारत का संविधान, शासन प्रणाली और अर्थव्यवस्था से आठ पॉइंट, इधर फिर आपके दस बिंदु हो गए विज्ञान और पर्यावरण से, तीन इधर पॉइंट राष्ट्रीय समसामयिक और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं में पाँच इधर, और आपके इधर राष्ट्रीय प्रादेशिक संवैधानिक सामुदायिक संस्थाओं में कुल मिलाकर चौहत्तर पॉइंट का ही सिलेबस है। ठीक है, चौहत्तर बिंदुओं को आपको तैयार करना है। इससे संबंधित अब कई सारे फैक्ट्स होंगे, कई सारे स्टेटमेंट्स होंगे, कई सारे फिगर्स होंगे, टेबल्स होंगे, सब आपको तैयार करना पड़ेगा। तो इसमें जो कई सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन वाली, इन्फॉर्मेशन रिटेन करने वाली बात है। जब इतनी इन्फॉर्मेशन होती है, इतना इन्फॉर्मेशन ओवरलोड होता है, तो वहाँ पर रिवीजन और प्रैक्टिस का बहुत महत्व होता है, आपको याद रखना है। तो जो भी आप पढ़ते जाएँ उसको रेगुलर बेसिस पर रिवाइज करते जाएँ। दस बिंदु हैं, सिलेबस डिवाइडेड है दस पॉइंट्स में, तो इसमें आप कुछ ऐसा चेक पॉइंट बनाइए कि आप हर दो पॉइंट के रिवीजन के बाद जो है बैक जा करके पहले पॉइंट का रिवीजन करेंगे। ऐसे कुछ आप पॉइंट्स बना लीजिए। इसमें रिवीजन का महत्व बहुत ज़्यादा है। समय बहुत कम है तो आपको रीड भी करना है, रिवाइज भी करना है। मान लीजिए चार बिंदु जो आपको अभी सिलेबस के दिए गए हैं आपके पेड ग्रुप में, इनका आप जो है अध्ययन करिए और जब नए पॉइंट्स यहाँ पे दे दिए जाएँ तो इनको आपको रीड करना है, साथ ही साथ पुराने पॉइंट्स का रिवीजन भी करना है। जैसे हिस्ट्री ऑफ इंडिया आप पढ़ रहे हैं, ज्योग्राफी ऑफ इंडिया पढ़ रहे हैं, तो जब आप मध्य प्रदेश स्पेशल में ज्योग्राफी, मध्य प्रदेश की मध्य प्रदेश की हिस्ट्री, कला साहित्य वगैरह पढ़ेंगे, तब आपको बैक जाकर के रिवीजन भी करना पड़ेगा इंडियन हिस्ट्री जो आपने पढ़ी, ज्योग्राफी जो पढ़ी। तो इसलिए जो टाइम डिवाइड करेंगे, करीब फाइव आवर आपको स्टडी के लिए देना है और वन आवर यहाँ पर आपको रिवीजन के लिए देना है और हाफ एन आवर आपको हर हाल में प्रैक्टिस के लिए देना ही देना है। जितना भी paid quiz में करा दिया गया है, जितने पी वाई क्यू आपको चार पाँच शेयर कर दिए, इतने की प्रैक्टिस आप ज़रूर कर डालिए। ठीक है, आपको जो है साढ़े छः घंटे का शेड्यूल बना लेना चाहिए, ज़्यादा समय नहीं बाकी है। जो भी स्टडी मटेरियल इसमें दे दिया गया है, आप ये मानिए कि SELECTION MATERIAL है, बेस्ट और रेलिवेंट और शॉर्ट क्रिस्प करके हमने जो ज़रूरी है वो यहाँ पे दिया है आपको स्टडी मटेरियल में। ऐसे चौहत्तर पॉइंट में बहुत लंबा सिलेबस बन सकता था, लेकिन हम हमने उसको बहुत लंबा नहीं रहने दिया है। जो जहाँ पे बिंदु में जितना विस्तार ज़रूरी है उतना ही विस्तार उस जगह पर दिया गया है, जहाँ पे विस्तार नहीं ज़रूरी है तो उसको सीमित रखा गया है। मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति, साहित्य, यही वाला बिंदु थोड़ा सा ऐसा हो सकता है जिसमें ज़्यादा पॉइंट्स हों, मतलब ज़्यादा फैक्ट हों, थोड़ा सा लंबा हो सकता है। अदरवाइज बाकी सारे पॉइंट दो से लेकर नौ तक हमने बहुत शॉर्ट और बहुत रेलिवेंट रखने का पूरा प्रयास किया है। ठीक है, फर्स्ट वाला पॉइंट ऐसा है कि यहाँ पर विस्तार की ज़रूरत है। बहुत सारे वंश हैं, बहुत सारे उनके जो है स्थापत्य कार्य हैं, बहुत सारे उनकी प्रशासनिक उपलब्धियाँ हैं, स्थापत्य उपलब्धियाँ हैं, कला संबंधी उपलब्धियाँ हैं और कई सारे तथ्य हैं उनकी वंशावलियों से संबंधित। तो इसमें आपको तीन चीज़ों पर यहाँ पे फोकस करना है, स्टडी करना है, रिवाइज करना है और प्रैक्टिस करना है। अगले जितने भी दिवस आपके एग्जाम के लिए बचे हुए हैं, प्रैक्टिस के लिए भरपूर रिसोर्सेज हम दे रहे हैं। paid quiz आपकी चल, चल रही है लगातार, इसमें आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करते रहिए और आपकी टेस्ट सीरीज जो चल रही है उसके क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करते रहिए और जितने पी वाई क्यू चार पाँच हमने शेयर कर दिए हैं उसके क्वेश्चन लगा लीजिए।
जिन लोगों ने डाउट क्लियरेंस वाला ग्रुप लिया है वो अपने डाउट पूछ सकते हैं। डाउट्स के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, मतलब आपको अगर सब्जेक्ट में कोई डाउट है तो निश्चित तौर पर पूछ सकते हैं, स्ट्रेटजी में कोई डाउट होना नहीं चाहिए। यही तीन चीज़ों का मूल मंत्र है। लास्ट के जो चा-, चालीस दिवस या करीब जितने दिवस बचे हुए हैं, एक महीना जो बचा हुआ है, स्टडी करना है, रिवाइज करना है, प्रैक्टिस करना है। हाँ, आपको सिलेबस में कोई चीज़ नहीं समझ में आती है, स्टडी मटेरियल से संबंध में कोई डाउट है, कोई तथ्य में दिक्कत है, किसी ईयर में आपको कन्फ्यूज़न है, किसी भी चीज़ की लोकेशन अगर दी है उसमें कोई कन्फ्यूज़न है, तथ्य में कन्फ्यूज़न है, फिगर में कन्फ्यूज़न है, डेटा में कन्फ्यूज़न है, तो आप अपने डाउट वाले डिस्कशन वाले ग्रुप में पूछ सकते हैं जिन लोगों ने डाउट क्लियरेंस का ग्रुप लिया हुआ है।